So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे INFOSYS और WIPRO की। सो गाइस, यहाँ पर अगर देखें INFOSYS लिमिटेड और WIPRO में यहाँ पर हमें आने वाले कुछ दिनों तक एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर INFOSYS में हमें आज एक बिल्कुल तगड़ा मोमेंटम देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल इसके रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं और बिल्कुल रिजल्ट्स में एक बड़ा धमाका हो सकता है, ये एनालिस्ट का कहना है। यहाँ पर अगर आप देखो तो स्टॉक ने क्लोजिंग आज दी है 1429 रुपीज़ के अराउंड, 22.85 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो एक ग्रोथ आज नजर आई है, 1.63% तक ये शेयर ने जंप लगा दिया है। और यहाँ पर बिल्कुल गैस कल का दिन एक इंपॉर्टेंट दिन है और यहाँ पर कल एक डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी हो सकता है कंपनी की ओर से। तो इसके पीछे का रीज़न मैं बताऊंगा। यहाँ पर हम डिविडेंड को लेके यहाँ पर इतने पॉजिटिव क्यों है तो मैं आगे बताने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। यहाँ पर अगर देखें shares to shares of information technology service major Infosys rose during Wednesday trading season a day before the IT company is scheduled to announce its financial results. तो गाइस यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल, अ, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज हैं उसमें INFOSYS यहाँ पर हम कह सकते हैं इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है। और वही अगर देखें तो 13 अप्रैल यानी जो कल का दिन है इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी थ्री के जो रिजल्ट्स हैं वो यहाँ पर कल अनाउंस होने वाले हैं। और यहाँ पर गाइस हाईली चांसेस है कि यहाँ पे जो डिविडेंड है उसका अनाउंसमेंट होने वाला है। बिल्कुल गाइस यहाँ पर हमें पता ही है, अ, यहाँ पर मार्च के एंडिंग में, मार्च में, अ, जो फाइनेंशियल ईयर था हमारा वो यहाँ पर एंड हो चुका है और बिल्कुल अब रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं। और अब मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस देखने को मिल सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम्स देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर बिल्कुल INFOSYS में आज तेज़ी भी हमें देखने को मिली और कल रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं। और यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि डिविडेंड मिल सकता है कल के दिन। और गाइज यहाँ पर अगर देखें तो ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, इतना पॉजिटिव हम क्यों हैं, तो यहाँ पर इसके डिविडेंड की हिस्ट्री आपके सामने है। और यहाँ पर दो मंथ आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे होंगे। यहाँ पर एक है अक्टूबर का मंथ और एक है मई का मंथ। इन दो मंथ के अलावा यहाँ पर किसी भी पर्टिकुलर महीने में हमें INFOSYS की ओर से कोई भी डिविडेंड देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर जो इसके प्रॉफिट है वो बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ अच्छे रहे हैं और हमेशा से ही यहाँ पर ये आगे भी ऐसा कंटिन्यू कर सकता है और इसके जो डिविडेंड है उसमें भी कंसिस्टेंट ये रहा है। तो गाइज यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल मार्च एंड के साथ ही फाइनेंशियल ईयर एंड हो गया है और बिल्कुल इसके साथ साथ यहाँ पर हमें कल के दिन INFOSYS की ओर से फाइनल डिविडेंड अनाउंसमेंट होता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो 2021 के मई में भी इसने फाइनल डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया था जो था पंद्रह रुपये का। फिर उसके बाद आप देखोगे 31 मई 2022 फाइनल डिविडेंड का अनाउंसमेंट हुआ है सोलह रुपये पर इक्विटी शेयर का। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, रिजल्ट्स कल अनाउंस हो रहे हैं और कल यहाँ पर रिजल्ट्स में अगर यहाँ पर जंप देखने को मिलता है, जो एनालिस्ट का कहना है कि बिल्कुल यहाँ पर इसके रेवेन्यूज़ में एक अच्छा जंप हमें देखने को मिल सकता है और वही चीज़ यहाँ पर डिविडेंड पे भी इम्पैक्ट पड़ेगी। तो गाइज यहाँ पर फाइनल डिविडेंड जो है वो 16 से 17 रुपए के अराउंड हमें देखने को मिल सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर अगर देखें कल डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा और मई के मंथ में, मई के मंथ में आपको डिविडेंड यहाँ पर क्रेडिट कर दिया जाएगा। सो यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल कई लोग पॉजिटिव हैं और यहाँ पर बिल्कुल 91% लोगों की ओर से बाई करने के लिए कहा जा रहा है और 3% लोगों की ओर से होल्ड करने के लिए कहा जा रहा है। और टोटली अगर हम देखें तो 94% लोग यहाँ पर आपको INFOSYS में पॉजिटिव नज़र आने वाले हैं, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट भी कल देने वाला है। यहाँ पर गाइस बात कर ले तो शेयर में हमें 11 तारीख के दिन तो एक सपोर्ट देखने को मिल गया था। एक अच्छे सपोर्ट के साथ ये यहाँ से ऊपर की ओर गया और यहीं से गिरा था 11 तारीख के दिन, यहीं से एक फॉल आया था, फिर एक सपोर्ट के बाद ऊपर गया। बट 12 तारीख के दिन आज की मैं बात करूँ तो इसे इसने कंटिन्यू रखा और जहाँ पे पिछले कुछ टाइम से इस पर्टिकुलर रेंज से जो रिजेक्शन हमें देखने को मिल रहे थे उन्हीं लेवल पर जाके रुका है। और कल के दिन अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ये इसी लेवल पे सस्टेन करके काफ़ी बड़े जंप लगा सकता है। और गाइस वही अब देखें तो यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर भी हम इसे एसेंडल टाइप ट्रायंगल कंसिडर कंसिडर कर सकते हैं, आ, क्योंकि ये यहाँ से कई बार रिजेक्शन दे चुका है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ से एक जंप हमें देखने को मिलने वाला है। तो कई बड़े टारगेट्स यहाँ पर अचीव हो गए और यहाँ पर जो टारगेट हमें लग रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में अचीव हो सकता है वो यहाँ पर सोलह सौ रुपये के अराउंड का रख, रख सकते हो गाइस, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तो इस शेयर में बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और जब जब इसने इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लिया है अच्छे रिटर्न्स दिखे हैं। 1600 प्लस से शेयर गया है और यहाँ पर भी सपोर्ट लेके 1600 प्लस ही जा सकता है। बट जो कल के लिए टारगेट अगर हम देखें तो यहाँ पर 40 से 50 रुपये तक की रैली हमें देखने को इसमें मिल सकती है। और ऊपर एक गैप भी पेंडिंग है तो यहाँ पर इसके ऊपर प्रेशर है 1700 से लेकर 1800 तक जाने का। तो ये टारगेट हमें क्लियर देखने को मिल जाए। सो गाइस INFOSYS की बात हम कर चुके हैं, अब बात करते हैं WIPRO की। सो गाइस कल WIPRO में गिरावट थी और हमने कल एक चीज़ कही थी कि WIPRO में कल अच्छी बढ़त आ सकती है और ये बढ़त तब तक हो सकती है गाइस जब तक ये 380 के लेवल तक नहीं जाता।
और यहाँ पर हमने एक चीज़ कही थी कि थ्री एटी के लेवल पे ऊपर यहाँ पर सस्टेन कर गया तो शेयर में बिल्कुल एक रैली रहेंगी। और WIPRO में अगर आप देखोगे तो आज इसने क्लोजिंग दी three hundred and seventy two rupees के around, two point twenty five rupees के अराउंड तक की बढ़त है। और वही बढ़े आगे स्टॉक में जो हमें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े दिखते हैं वो भी कल के लिए पॉजिटिव है। 87% लोग जो है इस शेयर में हमें बाय करने के लिए कह रहे हैं और 13% लोगों की ओर से यहाँ पर सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। लेवल्स की बात कर ले तो लेवल्स में बिल्कुल एक अच्छा सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है। ये शेयर यहाँ से एक अच्छे सपोर्ट के साथ ऊपर की ओर जाता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर हमने पहले भी कहा था कि एक अच्छा सपोर्ट ये ले चुका है और यही से कंटिन्यूएशन बनाएगा और यहाँ पर भी कहीं ना कहीं ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, बट यहाँ से एक अच्छी ग्रोथ बता सकता है। बट एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि एक ब्रेकआउट का आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पर भी मैं ट्रेड लाइन बनाऊँ तो इसी इसी पैटर्न से होते हुए जाती है। इसे आप एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी कह सकते हो। और यहाँ पर आप देखोगे तो दो बार से लेके लगभग चार बार तक यहाँ से रिजेक्शंस हैं। ये अगर इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो एक अच्छी रैली देखने को हमें मिल सकती है। बट वही अगर देखें तो हाईली चांसेस है कि इस लेवल को ये रिजेक्शन लेके नीचे भी आ जाए, तो ये रिजेक्शन लेके नीचे भी आ सकता आ सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो वेट करो ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट अगर मिले तो एक अच्छी तेज़ी यहाँ पर आएंगी, तभी आपको आगे के लिए जाना है। तो गाइज यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो 380 तक ये स्टॉक क्या जाएगा, तो हाँ बिल्कुल इसका आंसर है यस, जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे गाइस तो इन्हीं पर्टिकुलर लेवल से ये काफ़ी बार सपोर्ट ले चुका है। एक सपोर्ट यहाँ से लेके ऊपर गया था, यहाँ से लेके ऊपर गया था और यहीं पे ब्रेकडाउन के बाद काफ़ी बड़ा फॉल देखने को हमें मिला। और यहीं पे हो सकता है सस्टेन कर ले। अगर ऊपर के लिए आपको पॉजिटिव रहना है तो बिल्कुल ये ऊपर की ओर सस्टेन करना चाहिए 380 के ऊपर। तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। सो गाइस यहाँ पर WIPRO में अगर देखें बड़े टाइम फ्रेम पर भी कुछ उसे वैसे ही पैटर्न्स देखने को मिलता है, बट यहाँ पर एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न देखने को मिलता है जिसमें आपको वेट करना है एक प्रॉपर ब्रेकआउट का। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना है। Thank you.